जय हिंद साथियों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। Voice of ex serviceman society के नेशनल कोऑर्डिनेटर बीर बहादुर सिंह जी ने एक बड़ी खुशखबरी दी है। इन्होंने अभी अभी एक मैसेज करके बताया एक और अच्छी खबर। Voice of ex serviceman society ने माननीय सुप्रीम कोर्ट में X Group की OROP टू की विसंगतियों, जिसके तहत X Group की दो टेबल बनाई गई है, उनके खिलाफ माननीय सुप्रीम कोर्ट में केस दायर किया था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने केस को एफटी को भेजा था और एफटी ने इस केस को रजिस्टर करते हुए 18 सितंबर 2023 को एफटी प्रिंसिपल बेंच दिल्ली में पहली सुनवाई हुई और इसी के साथ भारत सरकार को नोटिस भी जारी कर दिया है और जवाब मांगा है कि X Group में आपने विसंगति क्यों की। तो सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है X Group के पेंशनर्स के लिए। लंबे समय से वो इंतजार कर रहे थे कि उनका केस कलेक्टिवली कहीं पे रजिस्टर हो, इसलिए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एफटी को भी अधिकार है कि वो आपकी सुनवाई कर सके। तो वहाँ पे रखा गया कि एफटी केवल एक एक्स सर्विसमैन या पेंशनर की सुनवाई करता है। कलेक्टिवली यदि 40-50 पेंशनर अपना केस रजिस्टर करवाना चाहते हैं तो एफटी केस लेता नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि हम ये आदेश देते हैं कि एफटी दिल्ली कलेक्टिवली सभी पेंशनर्स का जिनको X Group की पेंशन में समस्या है वो आपका केस रजिस्टर करेगी। तो, तो इसके बाद सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद एफटी प्रिंसिपल बेंच दिल्ली ने केस रजिस्टर कर लिया है। अब आगे हम बात करेंगे 17 सितंबर 2023 को हुड्डा ग्राउंड रेवाड़ी में 6 अगस्त को रामलीला मैदान में हुई घोषणा के अनुसार एक विशाल रैली जेसीओ, एनसीओ और जवानों द्वारा उसी स्थान पर हुई जहां से प्रधानमंत्री जी ने 2013 में रैली कर सरकार आने पर पहले OROP जवान जेसीओ को देने का वादा किया था, लेकिन OROP वन और OROP टू का बड़ा हिस्सा अधिकारी वर्ग लेकर चले गए जो इसके हकदार नहीं है और नीचे का रैंक ठगा सा महसूस कर रहा है और मिलिट्री और सिविल ब्यूरोक्रेसी की जुगलबंदी से सरकार के प्रति लाखों पूर्व सैनिक नाराज होते जा रहे हैं। अन्य भेदभाव का भी संज्ञान नहीं लेने पर सरकार पूर्व सैनिकों का विश्वास खोती जा रही है। प्रधानमंत्री स्तर से हम लोगों के साथ वार्ता होनी चाहिए और जिस मुद्दों का हल निकल सकता है पहले निकालना चाहिए और जो मुद्दे बच जाते हैं उन पर एक कमेटी का गठन कर एक समय सीमा के अंदर उसका भी हल निकालना चाहिए। अगर सरकार वार्ता से भागती है और जेसीओज, एनसीओज, ओआर को नज़रअंदाज करती है तो पूर्व सैनिकों और इनके परिवार के सदस्यों करीब पाँच करोड़ सदस्यों का समर्थन खो देगी। यानी सीधा सीधा यहाँ पे 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर चुनौती दी गई है कि आप यदि पूर्व सैनिकों का विश्वास पाना चाहते हो तो इनके साथ में वार्ता करो, और इनकी पेंशन समस्याओं का समाधान करो, नहीं तो 2024 में सैनिक अपनी एकता दिखा देंगे। तो इस प्रकार यहाँ पे वीर बहादुर सिंह जी ने दो मैसेज जारी किए हैं सभी पेंशनर्स के लिए। पहला कि X Group का केस रजिस्टर हो चुका है और भारत सरकार को नोटिस जा चुका है, और दूसरा ये हुड्डा ग्राउंड पर जो रैली हुई है उसके बारे में। तो सीधा सीधा संदेश है केंद्र सरकार को कि आप पेंशनर्स के साथ में धोखा नहीं कर सकते, या तो वो कोर्ट के दरवाजे से अपना न्याय पाएंगे या फिर वो वोट की चोट से अपना न्याय पाएंगे। अब देखना सरकार को है कि इन पूर्व सैनिकों को किस प्रकार संतुष्ट करना है, इनकी मांगों को किस प्रकार मानना है। तो साथियों ये थी दो जानकारियां। बने रहिए चैनल के साथ, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। इस वीडियो को आप लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जय हिंद।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.